Hey guys, welcome back to channel, this is the YouTube boy with you. जैसे जैसे IPL 2022 शुरू होने का वक्त करीब आता जा रहा है, वैसे वैसे आईपीएल के लिए एक्साइटमेंट और भी ज़्यादा बढ़ती जा रही है। जी हाँ, क्योंकि इस बार पूरा आईपीएल एक अलग अंदाज में खेला जाएगा। पहले तो आईपीएल में दो नई टीमों को ऐड किया गया, उसके बाद आईपीएल के फॉर्मेट को ही बदल दिया गया और अब आईपीएल में कई सारे नियमों को भी बदल दिया गया है, जिसकी वजह से आईपीएल और भी ज़्यादा रोमांचक हो जाएगा। और अब तो फैंस और भी ज़्यादा बेसब्री से आईपीएल शुरू होने का इंतजार कर रहे हैं। दोस्तों, अगर आप भी आईपीएल के लिए एक्साइटेड हैं तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। साथ ही साथ आईपीएल फैंस के लिए एक बुरी खबर भी निकलकर सामने आ रही है। जी हाँ, आईपीएल शुरू होने से पहले ही 25 बड़े खिलाड़ी आईपीएल के शुरुआती मैचों से बाहर हो चुके हैं। अब इससे फ्रेंचाइजीज के साथ साथ टीमों के फैंस को भी बड़ा झटका लगेगा। जी हाँ, कौन-कौन से वो 25 खिलाड़ी हैं, किस टीम से कौन सा खिलाड़ी बाहर हुआ है, साथ ही साथ आईपीएल में कौन-कौन से नए नियम जोड़े गए हैं, सब कुछ हम आपको डिटेल में बताएंगे। आप बने रहिए इस वीडियो में हमारे साथ। मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद। नमस्कार दोस्तों, पास्ट में आपने हमारी वीडियोस पर खूब प्यार बरसाया और हमारे दोनों चैनल्स को आपने बुलंदियों पर पहुंचा दिया और आपके प्यार और सपोर्ट की वजह से ही आज हमारे साथ 14 लाख से भी ज़्यादा लोग जुड़ चुके हैं। और अब बारी है एक और नए चैनल की, जहां पर मैं आपके साथ अपनी लाइफ के कुछ बेहतरीन किस्से शेयर करूंगा, साथ ही साथ आपको बहुत सारी कहानियां भी सुनाऊंगा। कुल मिलाकर कहने का मतलब ये है कि आपको ब्लॉग्स देखने को मिलेंगे। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरे ब्लॉग्स पसंद आएंगे और आप मेरे बाकी के चैनल्स की तरह ही इस चैनल पर भी उतना ही प्यार दिखाएंगे। तो फिर देर किस बात की, डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन पर आपको मेरे ब्लॉग चैनल का लिंक मिल जाएगा। धन्यवाद। तो दोस्तों, आइए सबसे पहले हम बात करते हैं उन 25 खिलाड़ियों की जो कि आईपीएल के शुरू के मैचेस नहीं खेलेंगे टाइट शेड्यूल की वजह से, क्योंकि वेस्ट इंडीज और इंग्लैंड के बीच, पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच, साउथ अफ्रीका और बांग्लादेश के बीच जो है मैच चल रहे होंगे। 12 अप्रैल के बाद ही सभी खिलाड़ी अवेलेबल हो पाएंगे। तो ऐसे में सबसे पहले हम बात करते हैं आरसीबी की। तो आरसीबी की तरफ से जॉस हेजलवुड, जेसन बेहरेनडॉर्फ और मैक्सवेल जैसे की प्लेयर्स जो है शुरू के कुछ मैच नहीं खेलेंगे, शुरुआती मैचों से बाहर रहेंगे। ऐसे में आरसीबी को बड़ी समस्या का सामना करना, करना पड़ सकता है। वहीं एसआरएच की तरफ से एडम मार्करम और सीन एबॉट जैसे दो मेन की प्लेयर शुरू के कुछ मैच नहीं खेलेंगे, तो एसआरएच के लिए भी बड़ा कंसर्न होने वाला है। वहीं आरआर की तरफ से वॉन्डर डुसेन जो कि इनके मेन बल्लेबाज हैं, वो शुरू के कुछ मैच नहीं खेलेंगे। केकेआर की तरफ से जो है पैट कमिंस और एरन फिंच शुरू के कुछ मैचों में बाहर रहेंगे और ये दोनों ही खिलाड़ी इस साल इनके की प्लेयर हैं। वहीं लखनऊ सुपर जायंट्स जो कि इस साल नई टीम है, इनकी तरफ से बहुत सारे की प्लेयर्स, बहुत सारे खिलाड़ी शुरू के कुछ मैच नहीं खेलेंगे, तो इनके लिए बड़ा कंसर्न क्रिएट हो गया है। Marcus Stoinis, Jason Holder, Kyle Mayers, de Kock, जी हाँ खुद डीकॉक भी शुरू के कुछ मैच नहीं खेलेंगे क्योंकि बांग्लादेश से मैच चल रहा होगा। उसके अलावा मार्क वुड भी शुरू के कुछ मैच नहीं खेलेंगे, तो लखनऊ सुपर जायंट्स के लिए बड़ा समस्या, बड़ा कंसर्न खड़ा हो गया है। वहीं दिल्ली कैपिटल्स की तरफ से भी बहुत सारे खिलाड़ी शुरू के कुछ मैचों में नहीं खेलेंगे। बहुत सारे खिलाड़ियों की सर्विस इन्हें नहीं मिलेगी, जिसमें मुस्तफिजुर रहमान, लुंगी अगड़ी, नोटिया, उसके अलावा मिचेल मार्श और डेविड वार्नर जैसे की प्लेयर्स शामिल हैं। तो दोस्तों ये हैं वो 25 खिलाड़ी जो कि आईपीएल के शुरू के कुछ मैचों में नहीं खेलेंगे और इनके बिना जो है आईपीएल आधा अधूरा सा लगेगा। फैंस भी निराश होंगे, साथ ही साथ फ्रेंचाइजीज को भी, टीमों को भी बड़ी समस्या का सामना करना पड़ेगा। आइए बात करते हैं आईपीएल के नए नियमों की। तो पहला नियम ये जोड़ा गया है कि अगर किसी भी टीम में कोई भी खिलाड़ी कोरोना पॉजिटिव पाया जाता है तो उस मैच को तुरंत रिशेड्यूल कर दिया जाएगा। पहले तुरंत रिशेड्यूल नहीं किया जाता था, कैंसिल किया जाता था, लेकिन तुरंत रिशेड्यूल हो जाएगा वो मैच। साथ ही साथ टीमें अपने स्क्वाड में भी बदलाव कर सकती है, अपनी टीम में भी बदलाव कर सकती है तुरंत। जी हाँ, अगर प्लेइंग इलेवन नहीं बन पा रहा है तो अपने स्क्वाड में ये लोग बदलाव कर सकते हैं। साथ ही साथ अगर मामला ज़्यादा गड़बड़ा जाता है तो आईपीएल टेक्निकल कम्युनिटी फैसला लेगी कि इस टीम के आ, मैच को रिशेड्यूल किया जाए, कैंसिल किया जाए या फिर क्या किया जाए। अगर कैंसिल किया जाता है तो जिस टीम का प्रभाव ज़्यादा रहेगा, जो भी टीम ज़्यादा इफेक्टिव रहेगी, उसे दो अंक दे दिए जाएंगे। तो ये एक कमाल का नियम जो है IPL 2022 में जोड़ा गया है। आपका इस आपका इस नियम के बारे में क्या कहना है, आप हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। बात की जाए अगर दूसरे नियम की, तो दूसरा नियम ये है कि पहले एक टीम को एक मैच में दो डीआरएस मिलते थे, एक पारी में एक और पूरे मैच में दो। अब एक टीम को जो है चार डीआरएस मिलेंगे एक मैच में, एक पारी के लिए दो। मतलब कि बैटिंग कर रही है कोई टीम तो दो डीआरएस यूज कर सकती है, साथ ही साथ अगर वो बॉलिंग कर रही है तो बॉलिंग के टाइम भी दो डीआरएस यूज कर सकती है। पहले एक ही था, एक पारी में पूरे मैच में एक टीम दो डीआरएस यूज कर रही थी, लेकिन अब एक टीम एक मैच में चार और एक पारी में दो डीआरएस यूज कर सकती है। तो ये दो नए नियम जो है IPL 2022 में जोड़े गए हैं, जिसकी वजह से आईपीएल और भी ज़्यादा रोमांचक हो जाएगा। तो दोस्तों ऐसे में अब आईपीएल के लिए एक्साइटमेंट और भी ज़्यादा बढ़ गई है। दोस्तों अगर आप भी आईपीएल का मजा लेना चाहते हैं हमारे साथ मिलकर, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके अभी बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। साथ ही साथ अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।